नमस्कार, मैं शिवम हूं, आप The HD NEWS देख रहे हैं। बड़ी खबर आ रही है, चुनाव आयोग के तरफ से ऐलान किया गया है। दिल्ली के चुनाव आयुक्त जो हैं, Election Commission के चुनाव आयुक्त सुनील अरोड़ा ने ऐलान किया है कब कब चुनाव होंगे पांचों राज्यों में। जो पांचों राज्य हैं जिनमें 2021 में चुनाव होने हैं, उसको लेकर ऐलान हो चुका है। जो इंतजार थी लोगों की और पॉलिटिकल पार्टीज की, वो अब थम गई है। क्या ऐलान हुए हैं वो हम आपको शॉर्ट में पहले बताते हैं। शॉर्ट में ये ऐलान हुए हैं कि जो छोटे राज्य हैं यानी कि Kerala, Tamil Nadu और Puducherry, इन तीनों राज्यों में एक चरण में ही चुनाव हो जाएंगे, यानी कि 6 अप्रैल को इन तीनों जगहों पर चुनाव होंगे। साथ में हम आगे बढ़ें, दो जो राज्य हैं बचे, Assam और पश्चिम बंगाल, तो Assam में 3 चरणों में चुनाव होंगे और पश्चिम बंगाल में 8 चरणों में। चुनाव का जो तारीख है वो पश्चिम बंगाल में चूंकि 27 तारीख से शुरू होगी चुनाव और 2 मई को रिजल्ट आएगा सभी चुनाव का। यानी कि जितने भी पांचों राज्य हैं, पांचों राज्यों पांचों राज्य में खासकर एक चूंकि केंद्र शासित प्रदेश है तो उसको आप समझ लीजिए, अलग से मैं नहीं बताऊंगा, पांचों राज्य ही बोल रहा हूं। अब हम डिटेल बताते हैं आपको, आपको हम डिटेल दिखाएंगे। एक बार ये डिटेल दिखाइए आप, थोड़ा सा जूम करके हमारे दर्शकों को। पश्चिम बंगाल में जो है, जो 8 चरणों में चुनाव होने वाले हैं, वो पहला चुनाव 27 मार्च को होगा 38 सीटों के लिए। उसके बाद दूसरा जो फेज है उसमें 1 अप्रैल को चुनाव होगा 30 सीटों के लिए। तीसरे फेज में 6 अप्रैल को चुनाव होगा 31 सीटों के लिए। वहीं पर 10 जो अप्रैल है, 10 अप्रैल को भी चुनाव होगा फोर्थ स्टे फेज का 44 सीटों के लिए। पांचवें में 17 अप्रैल को होगा और वो आपको 45 सीटों के लिए होगा। छठे चरण का चुनाव 22 अप्रैल को होगा और वो 43 सीटों के लिए होगा। और सातवें जो है वो 26 अप्रैल को होगा, जब जो कि 36 सीटों के लिए होगा। आठवां जो कि अंतिम फेज रहेगा पश्चिम बंगाल के लिए, वो 35 सीटों के लिए चुनाव होगा, 29 अप्रैल को होगा और 2 मई को रिजल्ट आएगा। दो सौ चौरानवे सीट हैं कुल मिलाकर जो पश्चिम बंगाल की विधानसभा है, उसमें हमने आपको ये विवरणी दी है। आगे बढ़ते हैं, Tamil Nadu. Tamil Nadu में 234 सीट हैं और वहां पर केवल एक फेज में ही चुनाव होगा। 6 अप्रैल को 234 जो सीट है उन पर चुनाव हो जाएंगे। ये क्लियर किया गया है Election Commission के द्वारा। जो Kerala है, Kerala की बात करें तो Kerala में 6 अप्रैल को चुनाव होगा, यहाँ भी एक ही चरणों में होगा। कुल मिलाकर 130 सीटें हैं जिन पर चुनाव होने हैं Kerala में, तो यहाँ भी एक चरण में ही होगा। और Assam की बात करें तो Assam में 3 चरणों में चुनाव होने वाले हैं और चूंकि आपको पता है 27 मार्च, 4 अप्रैल और 6 अप्रैल को चुनाव होंगे, तो सैंतालीस सीटों के लिए और फिर उनचालीस सीटों के लिए, उसके बाद चालीस सीटों के लिए, कुल मिलाकर 126 सीटें हैं Assam में जहां पर चुनाव होंगे। हम आगे बढ़ते हैं, Puducherry एक ही केंद्र शासित प्रदेश है जहां पर 30 सीटों के लिए ही चुनाव होने हैं और 6 अप्रैल को ही ये चुनाव होंगे, यानी कि एक चरण में चुनाव होंगे। तीस सीटों के लिए कुल मिलाकर चुनाव होंगे, वो भी एक ही फेज में। तो हमने आपको ये विवरणी दी कि कैसे कैसे और किस किस राज्य में कितने चरणों में कब कब जो है वो चुनाव होगा। इन सभी का जो रिजल्ट आएगा, जो मतगणना की तारीख है वो दो मई को जो है निर्धारित की गई है Election Commission के द्वारा। दो मई को पांचों राज्यों का, यानी कि चारों राज्य और केंद्र शासित प्रदेश जो Puducherry, उनका रिजल्ट आ जाएगा, पता चल जाएगा कि कौन वहां के सरकार में आते हैं, कौन सत्ताधारी जो है वो पार्टी बनकर उभरती है। ये खबर थी, हम आपको तमाम खबरों से रूबरू कराएंगे, आप देखते रहिए the HD news.